नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। बिहार में सुपर कॉप से फेमस है शिवदीप वामन राव लांडे। वो है तो महाराष्ट्र की, लेकिन उन्होंने अपनी सेवा बिहार में दी है। ऐसे में अपने होम स्टेट से पाँच साल बाद शिवदीप वामन राव लांडे की वापसी पिछले ही महीने बिहार में हुई है और अब वो बतौर कोसी क्षेत्र के डीआईजी के पद पर वापस से नियुक्त किए गए हैं। ऐसे में शिवदीप लांडे बिहार के लोगों में खासा लोकप्रिय हैं। जब बिहार के लोगों को ये खबर मिली कि शिवदीप वामन राव लांडे की वापसी बिहार में पाँच सालों के बाद एक बार फिर से होने जा रही है, तो बिहार के लोगों में खुशी की लहर दौड़ गई। बिहार का हर एक तबका, हर एक वर्ग शिवदीप वामन राव लांडे से बेहद इंस्पायर रहता है। वो लोगों को काफ़ी मोटिवेट भी करते हैं और ना सिर्फ आम लोगों को और यूथ को, बल्कि पुलिस वालों को भी शिवदीप लांडे बेहद इंस्पायर करते हैं। उनकी स्टाइल को सारे लोग, खासकर पुलिस वाले, कॉपी भी करते हैं। ऐसा माना जाता है कि हर एक अपराधी को पकड़ने का उनका जो स्टाइल है, जो अंदाज है, वो बेहद अलग है और हर बार एक नए और अलग अंदाज के साथ वो उभर कर सामने आते हैं। जब वो patna में थे तब उन्होंने पूरे patna में तहलका मचा रखा था। साथ ही साथ patna के लोग खुद को उनके रहने से इतना सेफ भी महसूस करते हैं। ऐसे में पुलिस वालों के बीच कितने खास और लोकप्रिय माने जाते हैं शिवदीप वामन राव लांडे, आइए इन तस्वीरों के माध्यम से आप देखिए। देश के ईमानदार पुलिस अधिकारियों में से एक बड़ा नाम 2006 की आईपीएस अफसर शिवदीप वामन राव लांडे का नाम भी शामिल है। महाराष्ट्र के रहने वाले इस आईपीएस को बिहार कैडर मिला तो चुनौतियां अपार थी, लेकिन वे जहां भी रहे अपराधियों एवं अवैध कारोबारियों के लिए काल बनकर रह गए। शिवदीप लांडे सिर्फ बिहार पुलिस की पहचान ही नहीं, बल्कि बिहार पुलिस का ब्रह्मास्त्र भी है, क्योंकि उनकी पहुंच से कोई भी अपराधी अधिक दिनों तक दूर नहीं रह सकता। बिहार के अपराधियों और अंडरवर्ल्ड में जहां शिवदीप लांडे के नाम का आतंक है, तो बिहार की जनता में उनके लिए सम्मान और प्यार भी है। इस अफसर की ईमानदारी और बहादुरी के कारण ही उन्हें इन, उनके साथ काम करने वाला हर पुलिसकर्मी भी स्नेह रखता है। और इसकी बानगी एक बार फिर सहरसा में तब देखने को मिली जब कोसी क्षेत्र के डीआईजी और सुपर कॉप आईपीएस अधिकारी के तौर पर जानने वाले शिवदीप लांडे को बिहार पुलिस के नवनियुक्त पुलिस अवर निरीक्षकों ने अपना रोल मॉडल बताया। बिहार पुलिस अवर सेवा चयन आयोग द्वारा कोसी क्षेत्र के लिए कुल तिहत्तर दरोगा का चयन किया गया है। इन सभी को डीआईजी शिवदीप लांडे ने नियुक्ति पत्र सौंपा है। नियुक्ति पत्र सौंपने के बाद नवनियुक्त दरोगाओं ने अपनी चहेते अधिकारी के साथ जमकर सेल्फी ली। इस दौरान डीआईजी शिवदीप लांडे ने सभी नवनियुक्त पुलिस अवर निरीक्षकों को पुलिसिंग के कई महत्वपूर्ण टिप्स भी दिए।
आईपीएस अधिकारी शिवदीप लांडे ने बताया कि पुलिसिंग में दरोगा का पद सबसे महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि सबसे पहले घटनास्थल पर पहुंचने वाला अधिकारी दरोगा ही होता है। इमरजेंसी सर्विस के दौरान एक दरोगा की क्या भूमिका होनी चाहिए, इसको लेकर डीआईजी शिवदीप लांडे ने कई महत्वपूर्ण बातें बताई। डीआईजी ने यह भी बताया कि एक दरोगा का कांस्टेबल के साथ व्यवहार सफल पुलिसिंग के लिए कितना बेहतर है। डीआईजी ने बताया कि दरोगा और कांस्टेबल के बीच अंडरस्टैंडिंग हो तो कई महत्वपूर्ण आपराधिक घटनाओं को सुलझाने में काफी मदद मिलती है। फिटनेस को लेकर भी डीआईजी शिवदीप लांडे ने नवनियुक्त दरोगाओं को कई महत्वपूर्ण बातें बताई। डीआईजी ने बताया कि फिटनेस केवल शारीरिक नहीं बल्कि मानसिक भी होनी चाहिए। डीआईजी ने बताया कि पुलिस सेवा में आने के बाद भी आज भी वो शारीरिक तौर पर खुद को फिट रखने के लिए काफी मेहनत करते हैं। शिवदीप लांडे ने आगे बताया कि आज भी वो प्रतिदिन छह किलोमीटर से ज्यादा की दौड़ लगाते हैं और घंटे भर एक्सरसाइज करते हैं। पुलिस सेवा में ईमानदारी को बेहद महत्वपूर्ण बताते हुए शिवदीप लांडे ने नवनियुक्त पुलिस अवर निरीक्षकों को बताया कि जब भी ईमानदारी के रास्ते से भटकाव आने लगे या मन में गलत बातें आती हैं तो एक बार अपने नियुक्ति पत्र पर निगाहें अवश्य डाल ले। डीआईजी ने आगे बताया कि सभी नवनियुक्त दरोगा को याद रखना चाहिए कि समाज में कई ऐसे रोल मॉडल हैं जिन्होंने ईमानदारी का रास्ता अख्तियार किया हुआ है। उन्होंने बताया कि जब कर्तव्य के निर्वहन के दौरान भटकाव आने लगे तो अपने रोल मॉडल को याद कीजिए ताकि सेवा काल में ईमानदारी और कर्तव्य निष्ठा की भावना सदा बनी रहे। ऐसे में कोसी क्षेत्र के डीआईजी और बिहार के सुपर कॉप अधिकारी शिवदीप लांडे ने नवनियुक्त दरोगाओं को कई टिप्स दिए, कई बातें समझाई और उन्हें शारीरिक और मानसिक तौर पर फिट रहने की सलाह भी दी। ऐसे में ये तस्वीरें तेजी से सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है, जहां पर शिवदीप लांडे की खुशी देखते बन रही है। वो पुलिस कर्मियों के बीच खूब मजे से सेल्फी ले रहे हैं और शिवदीप लांडे की तरफ से ये जो कार्यक्रम है इसके एक पल को उनकी Facebook आईडी से साझा भी किया गया है। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। अन्य कई अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहे News4Nation में। नमस्कार।